Hello everyone, technical ranger में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फोन से pan card को aadhar card से कैसे लिंक करोगे। आपके घर में किसी ने लिंक नहीं करवाया है या आपके किसी रिलेटिव ने नहीं करवाया हो तो आप बड़ी आसानी से अपने घर में और अपने फ्रेंड का बड़ी आसानी से पैन को आधार से लिंक कर सकते हो। बहुत ही आसान प्रोसेस है। आप वीडियो को ध्यान से देखना, आप एक एक स्टेप ध्यान से देखना, तभी आप पूरा सीख पाओगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल पर भी क्लिक करें। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आपको अपने फोन में क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा income tax. Income tax search करने के बाद आपको यहाँ सेकंड पर नंबर पर दिखेगा www.incometaxgovernment.in। आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा शो हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि आपका pan card आधार से लिंक है या नहीं। बहुत सारे लोगों का लिंक होता है तो यहाँ पर चेक कर लेना है। आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है। आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी लिंक आधार स्टेटस। आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगी पैन और आधार नंबर की। पैन वाली ऑप्शन में आपको पैन नंबर लिख देना है और आधार वाली ऑप्शन में आपको आधार कार्ड का नंबर लिखना है। इसके बाद आपको व्यू लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पता लग जाएगा कि आपका पैन आधार से लिंक है या नहीं। अगर आपका पैन आधार से लिंक नहीं होगा तो ऐसा शो करेगा। अगर आपका पैन आधार से लिंक होगा तो ऐसा शो करेगा। अगर आपका लिंक नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहले हम बैक कर लेते हैं। ध्यान से देखना आपको यहाँ पर क्या करना होगा। आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी लिंक आधार, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने ऐसा पेज हो जाएगा। यहाँ पर साफ साफ लिखा है 1000 रुपए पे करना पड़ेगा। हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं। यहाँ पर नोट में लिखा है पहले नंबर पर चलते हैं, NRI इनको करवाने की जरूरत नहीं है। दूसरे नंबर पर लिखा है जो इंडिया के सिटीजन नहीं है उनको करवाने की कोई जरूरत नहीं है। तीसरे नंबर पर लिखा है जिनकी एज 80 साल से ज्यादा हो गई है, वो चाहे मेल हो या फीमेल, उनको करवाने की कोई जरूरत नहीं है। फोर्थ नंबर पर चलते हैं, जो लोग असम, मेघालय और जम्मू एंड कश्मीर के रहने वाले हैं उनको भी करवाने की कोई जरूरत नहीं है। लिंक करने के लिए आपको यहाँ पर पैन नंबर यहाँ पर लिखना है। पैन नंबर लिखने के बाद आपको आधार नंबर यहाँ पर लिख देना है। फिल करने के बाद नीचे ऑप्शन मिल जाएगी वैलिडेट की, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है payment detail not found for this PAN, अभी इस पैन की पेमेंट नहीं हुई है, पेमेंट करनी है। यहाँ पर नीचे लिखा है continue to pay through e pay tax, आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद ऐसा शो करेगा। यहाँ पर लिखा है पैन, आपको यहाँ पर पैन नंबर लिखना होगा। यहाँ पर लिखा है कन्फर्म पैन, आपको यहाँ पर भी पैन नंबर लिखना होगा। नीचे आपको मोबाइल नंबर लिख देना है। जो मोबाइल नंबर आपने डाला है उसके ऊपर आपको एक OTP आएगा। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल फोन में एक OTP आएगा। आपको यहाँ पर OTP fill करना होगा। इसके लिए 15 मिनट का टाइम आपको मिल जाएगा। आपको यहाँ पर OTP डालना होगा। यहाँ पर आपको सिर्फ 3 अटेम्प्ट ही मिलेंगे। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखा हुआ आएगा You have successfully verified through mobile OTP। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर सबसे ऊपर इनकम टैक्स लिखा है, इसमें प्रोसीड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगी असेसमेंट ईयर जो लेटेस्ट है 2023-24 सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर नीचे लिखा है टाइप ऑफ पेमेंट, पेमेंट किस तरह से करना है आपको यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करना है। आपको सबसे ऊपर जो लिखा है अदर रिसिप्ट 500, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके नीचे कंटिन्यू की ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद लिखा हुआ आ जाएगा टोटल 1000, आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज हो जाएगा। यहाँ पर आपको पेमेंट करना है। यहाँ पर आपको पेमेंट करने के दो तरीके मिल जाएंगे, नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड। नेट बैंकिंग में आपको मिल जाएंगे Axis bank, Canara bank, ICICI bank, Kotak Mahindra bank, Punjab national bank. अगर आपका कोई अदर बैंक है तो आपको अदर बैंक की ऑप्शन मिल जाएगी। अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो आपको डेबिट कार्ड की ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आपके पास एटीएम कार्ड होगा, एटीएम कार्ड को ही डेबिट कार्ड बोलते हैं। आपको यहाँ पर 4 बैंक की ऑप्शन मिल जाएगी। अगर आपका एटीएम कार्ड किसी और बैंक का है तो आप किसी और से भी ले सकते हैं। मेरा ICICI bank का एटीएम कार्ड है तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद ऐसा पेज हो जाएगा। आपकी क्या पेमेंट डिटेल है, 1000 रुपीज हमें यहाँ पर पे करना है तो आप पे नाउ पर क्लिक कर दे। आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन मिल जाएगी, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। आपको यहाँ पर नीचे I agree पर क्लिक करना है और सबमिट टू पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा पे यूजिंग ICICI debit card, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको टाइप करना होगा, रिजेक्ट रिमार्क्स को आप छोड़ सकते हो। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को आपको फिल कर देना है। यहाँ पर आपको टिक लगा देना है। प्रोसीड विद कार्ड पेमेंट, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कार्ड पेमेंट आ जाएगी। आपको यहाँ पर कार्ड नंबर लिखना है, सीवी नंबर लिखना है। आपकी पेमेंट यहाँ पर डन हो जाएगी। इसके बाद जब आप पेमेंट सक्सेसफुली कर लोगे, यहाँ पर 2 दिन का टाइम लगता है। 2 दिन के बाद आपका पैन आधार से लिंक हो जाएगा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल पर भी क्लिक करें। Thanks for watching my video.